हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया सा इंटरव्यू, बहुत ही प्यारा सा इंटरव्यू Dr Anuj का हमारे साथ, जो कि रिप्रेजेंट करते हैं एक middle-class family को। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये Hindi medium को बिलोंग करते हैं और काफी सारे बच्चे जो Hindi medium को बिलोंग करते हैं इंग्लिश में उनको प्रॉब्लम आती है। यस, ये middle-class family से होते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि Dr Anuj के पिताजी जो हैं वो एक टीचर हैं। Maximum of we all the students are belonging to the middle class family. तो उनका एक बहुत ही बढ़िया सा जीता जागता उदाहरण है Dr Anuj हमारे साथ, और उन्होंने फर्स्ट attempt में क्लियर किया है। तो Dr Anuj प्लीज अपने बारे में हमारे प्यारे दोस्तों को बताइए, अपने बैकग्राउंड के बताए, बारे में बताइए प्लीज बेटा।
अ, सर चरण स्पर्श। अ, मेरा नाम डा- अ, अनुज कुमार सिंह है।
आशीर्वाद।
मैं एक गांव से, यूपी के गांव से आता हूँ, फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट में। और मैंने फर्स्ट attempt में एक सौ सत्तानवे नंबर FMGE exam में क्लियर किया सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 197, 197, बहुत बढ़िया अनुज, बहुत बढ़िया।
और सर मेरे, जैसा कि आपने बताया, मेरे पापा एक टीचर हैं, अभी रिटायरमेंट हैं, और एक middle-class family से आता हूँ। और मैं इंटरव्यू, आपसे बात हुई थी मेरी, तो इंटरव्यू देने के लिए जो है, अ, मैं अभी शहर पे आया हूँ गाँव से, क्योंकि इंटरनेट इतना खराब चल रहा था कि वहाँ पे हो नहीं पा रहा था सर।
करेक्ट बेटा, करेक्ट। तो देखिए दोस्तों, यानी कि अभाव के बीच में जब आदमी को कुछ चीजें नहीं मिलती तब भी वहां पर कमल खिलता है। इसका बहुत ही प्यारा सा एग्जांपल है Dr Anuj. तो बेटा और भी अपने, अ, फैमिली बैकग्राउंड, अपने गांव के बारे में बताइए कि कैसे आपने ये मेडिकल फील्ड को ऑप्ट किया, अपने यूजी लाइफ के बारे में बताइए, वहां क्या-क्या दिक्कतें आई और किस तरीके से आपने यूजी टाइम में प्रिपरेशन किया।
अ, सर, अ, एक्चुअली मेरे भैया एक, अ, बी फार्मा किए हुए हैं, तो छोटा सा मेडिकल स्टोर है, तो उनका बहुत था कि मैं डॉक्टर बनूं।
ओके बेटा।
तो मुझे क्लास टेंथ से ही उन्होंने कानपुर भेज दिया था फाउंडेशन के।
अच्छा।
तो वहाँ पे मेरा यूजी में नहीं हुआ सर, तो काफ़ी निराशा हुई। लेकिन फिर एक सीनियर थे मेरे जो बाहर से कर रहे थे, उनके थ्रू मुझे पता चला कि बाहर से भी कर सकते हैं और उसके बाद आने के बाद आपको एग्जाम देना होगा। तो वो दिमाग में चल रहा था। फर्स्ट, फर्स्ट attempt NEET UG का दिया, उसमें हुआ नहीं, तो फिर मैं बाहर चला गया सर। और वहां से आने के बाद बस यही था कि अब फर्स्ट attempt में करना है कैसे भी करके, क्योंकि वो छह साल वैलिडेट करने हैं।
ओके बेटा।
पापा तो मान गए थे एक बार में ही, उस समय मेरी सेवनटीन ईयर की एज थी सर। तो पासपोर्ट भी पापा के उससे बना हुआ था, क्योंकि वो, वो क्या बोलते हैं कि ना, वो नाबालिग था मैं।
ओके बेटा। अच्छा।
तो वो पासपोर्ट ऑफिस वालों ने बोला कि नहीं, आपका पासपोर्ट आपके सिर्फ उससे नहीं बन सकता, आपको पापा या मम्मी को किसी एक को लेके आना पड़ेगा।
<laughs> ओके बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
जी सर।
तो आपको यूजी टाइम में क्या-क्या दिक्कतें हुई मेडिकल फील्ड की किताबों को पढ़ने में, आप किस तरीके से पढ़ाई किया करते थे जिससे अभी फ्रेशर में?
ज-, जस, जी, जिस, जैसा आपने बताया कि मैं Hindi medium से सर था वहाँ पे, तो जब कानपुर गया तो सारा कोर्स इंग्लिश में था, एनसीईआरटी ऊपर से आ गए थे, क्योंकि मैं यूपी बोर्ड से था, तो सब कुछ चेंज हो गया।
हाँ।
तो उस समय काफ़ी दिक्कतें आई इंग्लिश में। तो मुझे लगता है एक वो भी रीज़न रहा होगा मेरा नीट यूजी ना होने का। और फिर उस समय उतनी मैच्योरिटी और वो नहीं था सर कि उस समय नहीं हो पाया।
करेक्ट।
तो मैं उस टाइम को, ये अब ठीक है सर, उस टाइम से अच्छा है, बेटर है। मुझे लगता है जो हुआ अच्छे के लिए हुआ।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। आपको देख करके, आपका इंटरव्यू लेते हुए मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपनी झलक देख रहा हूँ आप में। मैं भी बेटा जस्ट आपके साथ हूँ, तो इस इंटरव्यू में मैं स्पेशली बोल रहा हूँ, दूसरे इंटरव्यू मैंने नहीं कहा कि मैं भी गांव को बिलोंग करता था और वहां पर भी पूरे, यानी हमारा स्कूल ऐसा हुआ करता था कि ऊपर छज्जा हुआ करता था, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में छानी कहा करते थे, खप्पर के बने हुए रहते थे।
हाँ हाँ। जी जी।
तो हम सभी बच्चे जो रहते थे वो ना चटाई लेकर के जाते थे, अपनी चटाई से पहले क्लासरूम को हम झाड़ू लगाया करते थे, चटाई बिछाया करते थे।
जी।
और जब बरसात का समय रहता था ना तो पानी जो रहती थी वो छज्जे से टपकती थी, पूरा क्लासरूम भर जाता था। क्लास के बच्चे इतने बदमाश हुआ करते थे कि बारिश होती थी पत्थर से वो छज्जे को तोड़ दिया करते और पानी भरे और लेकर के।
और पानी गिरे।
तो बिल्कुल वही झलक आप में देखने के लिए मिल रही है। ऐसे जगह से आना, गांव से आना, ट्राइबल एरिया से आना, और फिर उसके बाद Hindi medium में पढ़ाई करना, फिर इंग्लिश के बीच में अपनी जगह बनाना, इंग्लिश की किताबों की हैरिसन, हमारी जो ग्रेज एनाटॉमी हो गई, जो हमारी जितने भी स्टैंडर्ड लव एंड बेले हो गई, ये सारी बुक्स को पढ़ना एक अपने आप में चुनौती होती है।
जी सर।
तो बेटा आप एक बहुत बढ़िया सा एग्जाम्पल हो बच्चों के सामने में। अच्छा, और बेटा आपने और क्या क्या स्ट्रगल देखा middle-class family को रिप्रेजेंट करते हुए, हमारे दोस्तों को बताइए और उन स्ट्रगल को आपने ओवरकम किया।
सर वैसा ज्यादा ज्यादा तो कुछ स्ट्रगल नहीं देखा। पापा गवर्नमेंट जॉब में थे, टीचर थे, तो उतना कुछ हमें देखने को नहीं मिला।
हाँ हाँ।
लेकिन मैं अपने गांव में देखता हूँ काफी लोग स्ट्रगल करते हैं सर। तो मैं ये कहूँगा कि मैंने बहुत स्ट्रगल किया है सर, क्योंकि मैं एक बस ये है कि एक छोटे से जिले के एक छोटे से जिले के छोटे से गांव से आया हूँ बस सर।
ओके बेटा, बढ़िया बेटा बढ़िया। आपके पेरेंट्स का काफी इसमें यानी कि सपोर्ट रहा, आपके पापा टीचर थे, उन्होंने।
जी, पापा पापा मम्मी सब लोग ने बहुत सपोर्ट किया सर। और अ, आज मैं जहाँ पर भी हूँ, मेरे पापा मम्मी और मेरे बड़े बड़े भाई, उनका विजन था कि मैं डॉक्टर बनूं, और आज मैं फाइनली बन भी गया।
बहुत बढ़िया,
तो बहुत खुशी है और सब लोग बहुत खुश हैं सर घर में।
बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा बेटा, तो ये तो यूजी की बात हो गई, फिर इसके बाद जब आपको FMGE एग्जाम, लाइसेंस एग्जाम, इसको जब क्रैक करना था तब आपने कैसे प्रिपेयर किया, कितने घंटे आप दिन में पढ़ा करते थे, टेस्ट देते थे कि नहीं देते थे, नोट्स बनाते थे कि नहीं बनाते थे, आपकी क्या प्लानिंग रही, कैसे आपने फ्रेशर में इसे क्रैक किया?
जैसे सर अ, मैंने फर्स्ट ईयर वहाँ पे गया, छः साल हम अ, किर्गिस्तान में रहे सर। तो वहाँ से क्या हुआ कि कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहे, उतना उस हिसाब से नहीं पढ़े कि वो जो है एग्जाम देना है, वहाँ क्लासेस के हिसाब से पढ़ते रहे। जब हम यहाँ जुलाई में आए डिग्री लेके, तो मुझे पता चला Cerebellum ने मिशन 200 लॉन्च किया है। तो मुझे लगा ये सबसे अच्छा मौका है, मुझे ज्वाइन कर लेना चाहिए।
ओके बेटा।
शायद मैं अपने आप से ना उतना कर पाऊँ, या टाइम मैनेज ना हो पाए, या कोर्स कंप्लीट ना कर पाऊँ, रिपीट ना कर पाऊँ। तो मैंने मिशन 200 ज्वाइन किया। फिर उनके शेड्यूल से मैंने अपना सारा शुरू किया। हाँ, मैं जो भी क्लासेज होती थी मैं खुद का नोट्स लिखता था, और ज़्यादातर मैंने क्लासेस की हैं।
ओके।
बस एक दो सब्जेक्ट नहीं कर पाया मैं किसी वजह से, तो उनका नहीं, बाकी सारे नोट्स मैंने खुद से लिखे हैं और उन्हीं को बार बार रिवाइज किया है मैंने।
और मैंने क्वेश्चंस भी लगाना शुरू किया, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं लगा पाया, सौ दो सौ डेली लगाता था, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं लगाए सर मैंने।
बहुत बढ़िया।
लेकिन हाँ, मैं,
क्या बात कर रहे हैं, सौ दो सौ क्वेश्चन डेली, यही तो बहुत है। आपने बहुत मिनिमम।
हाँ, नहीं मेरे साथ वाले दोस्त बहुत ज़्यादा लगाते थे, मैं उतना नहीं लगा पाया, लेकिन मैं टॉप करता था अपनी नोट्स पे ज़्यादा।
नहीं नहीं बेटा, देखो देखो, बहुत ज्यादा लगाने से ना क्वालिटी गड़बड़ हो जाती है। मैं बच्चों को बताना चाहूंगा कि आप दिन में सौ कीजिए या चलो पचास भी कर रहे हैं रेगुलरली, और अगर उसको थ्योरी बहुत अच्छे से कवर कर रहे हैं, you are not in a bad situation.
हम्म, हम्म। ये, ये वही सर वही सर मैं हमेशा जो है टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करता था, अपने नोट्स पे ज़्यादा फोकस करता था कि उसी को बार बार पढ़ूं, उसी को चेक करूं।
बस बस बेटा बस, बहुत बढ़िया। ये ये एक बहुत बड़ा रीजन है आपका फ्रेशर में सिलेक्शन का, क्योंकि अगर मान लो हम 200 क्वेश्चन एक दिन में कर रहे हैं और पता चल रहा है हम एक्सप्लेनेशन को बहुत अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, तो बेटा वो बहुत ज्यादा फ्रूटफुल नहीं रहता।
तो जी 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 सर।
तो आपने बहुत अच्छी बातें कही। और इसके अलावा अम, आप आपने ऐसी अम, आपकी क्या क्या सब्जेक्ट स्ट्रांग थे, क्या क्या वीकनेस थी, और आपने कौन सी गलतियां की जो आप चाहेंगे कि हमारे आने वाले दोस्त वो गलतियां ना दोहराएं?
अ, सर सब्जेक्ट तो मेरा ओबीजी काफ़ी कमज़ोर था और अ, मेरा मेडिसिन भी काफ़ी पोर्शन कमज़ोर था, लेकिन जब सर से पढ़ा मैंने मेडिसिन Cerebellum में, तो काफ़ी अच्छा उनका अप्रोच बेस्ड जो था उन वो बहुत पसंद आया मुझे।
ओके। हम्म।
क्योंकि तो नहीं पढ़ सकते लिमिटेड समय।
करेक्ट बेटा, दिलीप सर का जो अप्रोच है, उनका जो टेक्निक है, वो बहुत बहुत गजब का है।
हाँ हाँ, क्योंकि वो पूरी थ्योरी तो नहीं पढ़ सकते सर इतना लिमिटेड समय में, तो उनका जो अप्रोच था वो बहुत हेल्प किया एग्जाम में।
करेक्ट।
अ, जबकि इस बार एग्जाम में ऑप्शन स्टिकी थे, तो उनको निकालने में बहुत हेल्प हुआ सर का अप्रोच बेस्ड।
हाँ।
बाकी तो सर आपने जो एनाटॉमी पढ़ाई, मतलब माशाल्लाह, क्या कहें सर।
<laughs> ये तो बस बेटा आप बच्चों का प्यार है। उस बुलेट ट्रेन एनाटॉमी की रात में पता नहीं क्या हुआ कि ऐसी एनर्जी आई बच्चों की तरफ से कि कमाल हो गया। और आज भी बच्चे, एक बच्चे ने इंटरव्यू में कहा कि उसने तो बुलेट ट्रेन एनाटॉमी पचास बार देखी और अभी भी बीच बीच में इंटरटेन करने के लिए देखते रहता है। बताओ, खेल खेल में सब बच्चे एनाटॉमी पढ़ रहे हैं, और क्या चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल सर, आपका जो पढ़ाने का तरीका था, आपने एनाटॉमी में सर आर्थो भी ऑलमोस्ट निपटा ही दिया था सर। आर्थो अलग से पढ़ना नहीं पड़ा।
नहीं
अपूर्व सर की नोट्स मैंने पढ़े थे, लेकिन आपने ऑलमोस्ट चीजें कवर कर ली थी सर उसमें।
नहीं, मैंने तो जस्ट थोड़ा सा पार्ट टच किया था, मेन तो ऑर्थो तो सर सर ने ही किया है ना।
तो हाँ, लेकिन काफी अ, जो बेसिक चीजें हैं आपने सर बिल्कुल निपटा लिया था जो है, तो वो वो बहुत आपके सौ पेज के नोट्स थे, लेकिन बहुत इंटीग्रेटेड थे, अच्छा था सर।
थैंक यू बेटा।
अ, काफी हेल्पफुल थे वो जो है।
बिल्कुल बेटा, चलिए, बहुत बहुत अच्छा लगा बेटा। अच्छा, आप और कोई बात बोलना चाहेंगे हमारे दोस्तों को, कोई फाइनल मैसेज देना चाहेंगे हमारे दोस्तों को?
अ, सर फाइनल मैसेज यही है जो मेरे जूनियर्स हैं कि जो भी अभी कॉलेज में हैं वो वहीं से थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करें, बेसिक ही पढ़ना शुरू करें, लेकिन थोड़ा थोड़ा पढ़ के आएँ, क्योंकि ये लास्ट के छः महीने बहुत वो होने वाले होते हैं कि सब कुछ नहीं हो पाता है लास्ट के छः महीने में। फिर लास्ट में ये रह जाता है कि यार ये नहीं कर पाया मैं, वो नहीं कर पाया।
तो अगर आप थोड़ा थोड़ा भी फाउंडेशन बना के आएंगे और यहाँ इतने अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, वो उनका साथ लेंगे तो आप बहुत आगे तक हो जाएगा जो है।
करेक्ट।
मैं यही कहना चाहूँगा।
बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैं पता नहीं इस इंटरव्यू से ना बहुत ज्यादा आपके साथ अटैच हो गया, बहुत सारे इंटरव्यू हमने लिए, लेकिन आपको देख करके अपनी पुराने दिन याद आ रहे हैं। तो बेटा जब हम Hindi medium वाले लोग जब तैयारी करते हैं तो बहुत सारी दिक्कतें आती है, मेरे साथ आती थी और भी सभी बच्चों के साथ आती।
जी।
तो एक छोटा सा एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाहता हूँ और इस सेशन को हम एंड करते हैं। मेरी जितनी भी किताबें थी बेटा, सबके किनारे में मैंने Hindi में लिखा था, कार्टून बनाया था, डायग्राम बनाया था, ट्रिक्स बनाया था, निमोनिक बनाया था, और जो चीजें याद हो जाती थी वो पूरा पन्ना मैं काट दिया करता था। और जब मेरी कॉपी को, मेरी बुक्स को जब लोग देखते थे तो अजीब अजीब बोला करते थे, अरे यार कैसा पढ़ता है, ऐसा पढ़ता है, वैसा पढ़ता है।
जी जी।
लेकिन नहीं, आपका जो टेक्निक है उस पर ट्रस्ट करो, भरोसा करो, उसको रिवाइज करो, है ना।
वो बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो बिल्कुल
तो वही स्ट्रेटजी था मेरा सर कि मैं जैसे लास्ट में मैराथन सेशन आपने चलाया सर, तो उसमें मैंने कुछ सब्जेक्ट ही देखे थे, पूरे सब्जेक्ट नहीं देखे, क्योंकि मैं अपने वही ओरिजिनल नोट्स को, पूरे नोट्स को रिवाइज करना चाह रहा था, क्योंकि उस मैराथन में फिर भी कंटेंट और कंसाइज हो गया, तो बहुत सारे सब्जेक्ट नहीं देख पाया मैं, कुछ ही सब्जेक्ट सर देखा था।
बिल्कुल बेटा, बिल्कुल बिल्कुल सही,
और मैंने सर लास्ट का स्ट्रेटजी ये था मेरा कि पंद्रह दिन में दो रिवीजन चाहिए, एक एक हफ्ते में दो रिवीजन अगर आप कर ले गया तो मेरा बहुत कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया, और मैं वो कर भी पाया सर जो है।
बहुत सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
तो, तो वो लास्ट वाला बहुत हेल्पफुल हुआ मुझे।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो Dr Anuj ने खुद के अपने नोट्स बनाए, उसको मल्टीपल टाइम रिवीजन किया, और आप देख रहे हैं कि लास्ट में उन्होंने दो दो बार जल्दी जल्दी रिवाइज किया।
जी।
तो याद रखो बच्चों कि revision is more important than study. तो
जी जी जी, सर, जैसा सर मैं बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने पीएसएम विवेक सर से पढ़ा, मैंने खुद के हाथ से लिखे हुए नोट्स मैंने उन, उन स- सर ने जितना भी क्लासेस लिया, छः सात क्लासेस हुई थी हमारी, उनमें पचास पेज में मैंने सर का नोट्स पूरा कंसाइज कर लिया था।
हम्म हम्म, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
अब पचास पेज में सर वो अगर नोट्स बड़ा हो तो पढ़ने में बहुत ये लगता है कि आलस आएगा, लेजीपन होगा, यार कैसे खत, खत्म होगा दो सौ पेज, तीन सौ पेज। लेकिन वो पचास पेज कब खत्म हो जाते थे रिवीजन करते समय, वो बहुत बेनिफिट हुआ कि छोटे छोटे नोट्स मैंने बनाए थे।
बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। तो देखो बच्चों यहाँ पर कितनी अच्छी बातें कही है, खास करके ये इंटरव्यू Hindi medium के बच्चों के लिए है। इंग्लिश मीडियम के बच्चे तो टैलेंटेड होते ही होते हैं, लेकिन Hindi medium के बच्चों के लिए वीडियो है बेटा। देखो कितना अच्छा बात करता है Dr Vivek Jain सर, जो हमारे भी गुरु रहे, उन्होंने इतना अच्छा पढ़ाया और Dr Anuj ने उनको कंसाइज किया, अपने तरीके से कंसाइज किया, उसका मल्टीपल टाइम रिविजन किया। मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो मेरे गुरुजी लोगों ने कहा था, और शायद आप लोगों को भी ये चीज सुनने के लिए मिलेगी कि Hindi medium के जो बच्चे होते हैं वो बहुत टैलेंटेड होते हैं, बहुत टैलेंटेड होते हैं, टैलेंट की कोई कमी नहीं होती, बस उनको फोकस करना होता है।
जी सर। बस बस फोकस एंड एक्सपोजर नहीं मिल पाता सर उनको।
बस फोकस नहीं मिलता, एक्सपोजर नहीं मिलता।
बस।
ये एक्सपोजर वाली भी बात आपने सही कही, सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता, थोड़ा सा अंदर से कॉन्फिडेंस में वो थोड़ा डर रहता है, लेकिन यस बी कॉन्फिडेंट, अपने तरीके से करो, आप बहुत अच्छा करोगे और बहुत आगे निकलोगे।
जी
Hindi medium के बच्चों में बहुत ज्यादा टैलेंट होता है।
जी।
तो Dr Anuj, बहुत अच्छा लगा आपसे मिल करके, ये बहुत ही दिल से जुड़ा हुआ इंटरव्यू रहा। तो इस सेशन को अब एंड करते हैं बेटा, कुछ प्यारी सी लाइनों के साथ।
Thank you so much sir, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा मुझे। और
नहीं, मुझे भी बहुत अच्छा लगा बेटा। चलो तो खत्म करेंगे सेशन।
Thank you so much. Team का भी, उसने भी बहुत हेल्प किया मुझे, और आज मैं एग्जाम पास करके बैठा हूँ, तो बहुत खुशी हो रही है, घर में सभी लोग खुश हैं बिल्कुल। तो thank you सो मच सर.
बिल्कुल बेटा बिल्कुल। अब आगे भी बेटा आपको Neet pg की तैयारी करनी है, जो आपने नोट्स बनाया उसी में ट्वेंटी थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करना है, और लगे हाथ आपको Neet pg धीरे धीरे, अभी इंटर्नशिप करोगे बेटा तो पेशेंट बहुत अच्छे से देखने हैं, मन लगा के पेशेंट देखना है ना, ठीक है।
जी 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 सर।
तो चलिए, रास्ता भी जानते हो, चलना भी जानते हो, तुम आग हो तबीयत से जलना भी जानते हो, खुद को मोम ना समझो जो झट से पिघल जाओगे, तुम सूरज हो डूब कर निकलना भी जानते हो। इन्हीं प्यारी लाइनों के साथ, इन्हीं प्यारी, थैंक यू, थैंक यू बेटा, थैंक यू।
क्या बात है सर, क्या
इन्हीं प्यारी लाइनों के साथ अब हम अलविदा करते हैं।
thank you sir, thank you, thank you so much sir.
All the best doctor Anuj, all the best प्यारे बच्चों, मिलते हैं आगे अगले इंटरव्यू में। अगला इंटरव्यू आपके साथ होगा, तैयारी कीजिए।
Thank you so much sir.
ओके बेटा, बाय।
Bye bye.